नेक्स्ट कोशियन है A scored 30% marks and failed by 15 marks मान लीजी यह क्या था यह क्या है passing marks है passing marks है यह फिर percentage दी गई है ठीक है नब passing percentage बहें इतने percent तो लेने जरूरी है कुछ भी हो सकते हैं ठीक है ना इतमे भी x percent ठीक है ना मैंने x percent मान लिया अब उसने कहा है कि A score 30% मार्क्स एंड फेल बाई 15 मार्क्स ठीक है ना तो ए ने क्या किया 30 परसेंट नंबर लिए ठीक यह नेगटिव दिखाया यह नेगटिव नहीं यह 30 परसेंट मार्क्स लिए और वह फेल हो गया मतलब वह यहां था ठीक है यह गैप कितने का है 15 मार्क्स का पास होने के लिए इतने मार्क्स सही थे लिए उसने इतने ठीक है तो वो 15 नंबर से फेल हो गया बी स्कॉर्ड 40 परसेंट मार्क्स एंड अप्टेन 35 मार्क्स मोर देन दोज रिक्वाइर टू पास ये तो था किसका था ये एका था राइट अब एक बी है बी ने क्या किया ये बी है बी ने 40 परसेंट मार्क्स लिए ठीक है तो उन 40 परसेंट में क्या हुआ वो पासिंग मार्क्स से कितने अधिक मार्क्स ले गया थर्टी फाइब मांक्स, ठीक है, तो 30% में तो 15 नंबर से फेल हो गया, और बी ने जो 40 परतिशत लिये थे, वो 35 नंबर से पास हो गया, अब देखें, परसेंटेज कितना डिफरेंस है, परसेंटेज का, 40 माइनिस 30, 10%, 10% is equal to, किसके equal है, यह माइनिस के 15, यह 15 तो यह कवर अगर मुझे 30 से 40 जाना है, तो 10% सहीएगonton, और मुझे यहां से यहां आँ है, तो 15 और 35, 50, 57, ठीक है, फिटी माक्स, ठीक है, पेपर कितने का więcej, 100% का होता यह, ठीक है, 10% का मतलब क्या था, पचास माक्स, तो 100% का मतलब क्या है, 500, ठीक है, यह तो होगे, टोटल माक मार्क्स यह कितने होगे टोटल मार्क्स हमसे पूच्छा क्या है देखे हमसे पूच्छा है कि यहां पर पासिंग मार्क्स कितने थे अब देखिए 10% का मतलब है 50 30% का कितना होगा तीन गुणा यानि 150 पलस 15 जोड़ दीजी तो कितना आजाएगा 165 यानि पासिंग मार्क्स कितने है 165 लेकिन वह यह मार्क्स परसेंटेज में पूच रहा है तो 165 बाई 500 देख लिजे काटके इन्टू 100 परसेंटेज में आ जाएगा 5 पर कैंसल होगा पास तीए 15 पास तीए 15 और यह आ जाएगा 100 100 से 100 कैंसल 33% तो पासिंग मार्क्स परसेंटेज में पूच रहे तो उप्शन A is the right answer 30% हमारा आंसर है